Hello and welcome to TV का पटाखा। यहाँ पर हम आपको देते हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार से जुड़ी हर खबर। दोस्तों, सीरियल गुम है किसी के प्यार में में अब आप सभी को बहुत ही बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलेगा, जहाँ पर अब आप सब लोग ये देखेंगे कि अब शो में वापसी होने वाली है doctor Satya की। जी हाँ, ईशा को बचाने के लिए सर्जन को बुलाना पड़ेगा और वो सर्जन कोई और नहीं बल्कि वो होगा doctor Satya. और किस तरह से आकर doctor Satya खोलने वाला है सालों पुराना राज ईशान के सामने। चलिए हम आपको पूरी खबर इस रिपोर्ट में बताएँगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल गुम है किसी के प्यार में में जब लीप आया था उस समय सई और विराट का अंत तो दिखा दिया था, लेकिन मेकर्स ने नहीं दिखाया था अंत doctor Satya का। और अब एक बार फिर से doctor Satya की एंट्री शो में हो रही है। जी हाँ, यहाँ पर एक तरफ़ अब ईशा अपनी आखिरी साँसें गिन रही होगी और तभी डॉक्टर्स कहेंगे कि उनको सर्जन की ज़रूरत है और उनको बहुत बड़ा सर्जन चाहिए और वो सर्जन कोई और नहीं doctor Satya होगा। और ऐसे में सभी से ही कहा जाएगा कि वो डॉक्टर आने को तैयार नहीं है क्योंकि उसके पास बहुत सारे केसेस हैं। अब ऐसे में आप ही को उनसे बात करनी होगी। सभी doctor Satya से बात करने वाली है और बुलाने वाली है, लेकिन तब तक उसको नहीं पता होगा कि वो doctor Satya से बात कर रही है। वो doctor Satya जो कि उसके सत्तू थे। वेल, अब ऐसे में doctor Satya जैसे ही आएगा वो सभी को देखकर हैरान रह जाएगा। सभी doctor Satya को देखकर हैरान रह जाएगी और यहाँ पर doctor Satya सबसे बड़ा राज खोलने वाला है। जी हाँ, doctor Satya आकर ये बताने वाला है कि ईशान कोई और नहीं बल्कि वो बच्चा है जिसकी जान सभी के पेरेंट्स ने यानी कि सई और विराट ने बचाई थी। जी हाँ, वो बच्चा जो कि उस प्लेन हादसे में मर सकता था, लेकिन अपनी जान को दांव पे लगाकर सई और विराट ने ही ईशान की जान बचाई। वेल, पूरी की पूरी सच्चाई जो है वो अब सामने आने वाली है और ऐसे में ईशा को भी बचाने वाला है doctor Satya. साथ ही साथ वो doctor Satya ही होगा जो ईशा की जान बचाकर एक करने वाला है सभी और ईशान को, और इसमें ईशा भी बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी। वेल, दोस्तों, कहानी में अब आएगा बड़ा ट्विस्ट, होंगे बड़े खुलासे। कितने एक्साइटेड हैं आप, हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिख लिख कर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।